नमस्कार दोस्तों मैं हो मुकुन्गुलकुनिया आपका होस्त आपका मेरे चैनल नॉलेज़ अब में स्वागत है लेट्स लर्न टोगेदर आज का हमारा टॉपिक है टेंडर का जो प्रिवीड मीटिंग रहता है प्रिवीड मीटिंग प्रिवीड क्वेरीट्स महां इसके बारे में हम बात करेंगे टेंडर का इना यह आने गाद हम लोग अ। कि करते हैं इसके बाद क्लाइन रहता है वो निदम करता है अब प्रिवीड मीटिंग क्या है प्रिवीड मिटिंग का मेच के विटिंग एक कॉमन मिटिंग नह insya गार lawsuit के लिए क्लाइन को क्लाइंट एक बार बुलाता है और उनको क्वेरी रेस करने के लिए बोलता है तो वह प्रिवेंट मिटिंग अटेंड करने के लिए हम लोगों को मुदब कॉंट्रक्टर को क्या क्या तायारी करने पड़ते हैं तो सबसे पहले टेंडर का पूरा स्टडी करना पड़ता है स्टड़ी करके उसमें कुछ कमर्शेल है टेकनिकल पॉइंट से कुछ डाउट से उसका एक लिस्ट बनाना पड़ता है कुरी बनाने पड़ते है वो साइट विजट रिलेटेट कुछ को रिये तो वह भी आड़ करने पड़ते है तो टोटल कुईरिस एड़ करके हम लोग क्ल को पूछते हैं तो को में उसका कुछ टाइंस के बाद या सब पूचना चाहिए टेकनिकान हो कमर्शेल हो साइट विजटट हो सब हम लोग को पोछना चाहिए तो प्र Tuesday है मैं एक शेंपल तो जो हम बात करेंगे प्रीवीट क्वित और प्रीट मिटिंग बारेंगे जब कोई क्लाइंट या फिर गौवर्नमेंट कोई टेंडर फ्लोट करता है तो टेंडर फ्लोट करने के बाद कुछ दिन के बाद वो एक private meeting arrange करता है ताकि सारे contractors की जो भी doubts जो भी queries है वो दूर हो सके और सब clarify होने के बाद में contractor tender को code कर सके तो private meeting का date fix होती है तो उससे पहले कुछ एक certain time रहता है वो certain time में contractor को पूरे private queries client को submit करने पड़ जा है contractor को जो भी doubts है queries है technical हो commercial हो तो वो पूरा clients को submit करना पड़ता है तो वो submit करने के बाद client previous meeting में उसका job दे देते है या फिर उसका clarify करते है और कुछ दिन के बाद वो पूरा clarification या addendum बेज देते है पूरा जो भी queries का reply मतलब clear करके तो उसके वहसाब से contractor को आगे quote करना पड़ता है तो previous queries क्या होती है कौन कौन से queries contractor पूछते है technical हो commercial हो एक reference के लिए मैं आपके साथ एक share कर रहा हूं यह tender है construction of superstructure including plumbing, sanitation, firefighting, electrical and low voltage works और proposed multi-storied residential building उसके previous points है तो इसमें देखे serial number, title of query, reference as per tender document and queries from the contractor please confirm तो सबसे पहले हम commercial देखेंगे commercial में है EOT और insurance, EOT मतलब extended period of contract उसमें insurance अबलेबल मतलब कितना है क्या अबलेबल है कि नहीं तो इसमें reference तो tender document में यह reference में यह page पे यह clause है, यह clause में उन्होंने जो लिखा है तो as per tender document उन्होंने mention नहीं किया है अबलब EOT insurance mention किया है, बट कितना है क्या reimburse, उसका cost कितना है extended period का, वो mention नहीं किया तो इसलिए queries किया है, please reimburse the cost of all insurance during extended period of contract EOT इसके बाद है permits and statutory approvals, इसमें उन्होंने mention किया नहीं है tender document में mention नहीं किया है, तो contractor क्या पूछता है, यह permits and statutory approvals shall be in employer scope employer scope, वो सब clear करना चाहिए, और उसके साथ ही वो contractor बोलता कि environmental clearance also taken by client for this project इसके बाद working hours, mention नहीं किया है, तो contractor बोलता कि हम लोग 24 hours में लोग 2 या 3 shift में काम करेंगे क्योंकि project duration तोड़ा कम है, जल्दी काम करना इसलिए 24 by 7 days ऐसे काम करना करके वो पूछ रहा है, इसके बाद idleness, idleness का भी mention नहीं किया है, तो इसमें contractor पूछता कि labor और machinery अगर idle रही, एक beyond control of contractor तो उसका compensation contractor को मिलना चाहिए, इसके बाद payment on account, इसमें reference है, GCC, page number और clause दिया हुए है, इसमें ऐसा बोलता है कि the owner may actually description by system to contractor, may account of payment contractor during the progress of work on the basis of running account bills and more after specifically mentioned, तो running account bill के हिसाब से इनका payment होगा, तो contract payment का duration मेंचन नहीं है, इसलिए contractor का request करता है कि payment to the paid, जो भी running account बेलता है उसका bill जो payment जो भी होगा, seven days मतलब contractor bill submit करने के बाद, साथ दिन के अंदर payment मिलना चाहिए, और e-billing के भी हम लोगों को allow कीजिए, ऐसा contractor बोलता है, और अगर bill delay हुआ, तो contractor उसके उपर interest भी मांगता है, रिक्वेस्ट कर रहा है, अब यह final bill, final bill में इसमें GCC page number clause वो सब लिकावा है, तो इसमें लिकाए कि final bill जो भी हो, contractor engineer, तीज दिन के बाद, मतलब जो भी है, चेकिंग करने के बाद, वो पूरा सबमेश, इसका चेक करने के बाद, तीज दिन के बाद, मतलब over completion होने बाद, तीज दिन के बाद, वो चेकिंग करेंगे, और चेकिंग करने के बाद, पूरा scrutiny करने के बाद, completion certificate बगर देंगे, और बाद में payment करेंगे, तो contractor बोलता है कि, यह final bill का payment जो भी है, हमको 15 दिन, सब्मीशन, जब final bill सब्मीशन होने के बाद, 15 दिन में मिलना चाहिए, अभी machinery advance, इसमें machinery advance mention नहीं किया है, तो contractor बोलता है कि, machinery advance हम लोगों को, 10% of contract value दे दीजिए, अलब जो भी नया machinery और old machinery जो भी है, इसके बाद water and electricity, इसमें अनेक्सचर 10 है, reference है, page number और clause, तो इसमें लिखाएंगे, contractor, शालान में, contractor कोई arrange करना है, water and electricity, what is own cost, और यह client जो भी है, वो responsible नहीं है, उसके लिए, तो contractor बोलता है कि, हम लोगों को please provide, water and electricity का at least one point free of cost, provide कीजिए, ऐसा contractor का request है, completion period, completion period, NID के सबसे 10 months है, तो contractor बोल रहा है कि, यह जो 10 months है, वो excluding monsoon हो, यह project मुंबई महने के बज़े से, मुंबई में heavy rain फ़र होता है, तो उसमें काम होता नहीं, काम बंद रहता है, तो excluding monsoon हो, completion period, उसके बाद temporary space, तो temporary space इसमें GCC लिए पेज और clause दिया हुआ है, तो इसमें लिखा है, sufficient land available, for disposal for contractor, और असपस में, जो field office है, go down workshop, assembly वो सब available है, इसा लिखा है, तो contractor request करता है, पर्फॉर्मन सेकूरिटी, यह जी सी सी पेज नंबर clause दिया है, पर्फॉर्मन सेकूरिटी 10% of contract prices है, तो contractor बोलता है, कि हम लोगों को request for performance security, पास पास टकाप और contract price कीजिए, इसके बाद LD charges, LD charges, और यह clause दिया है, 10% of, maximum 10% of contract price, तो contractor बोलता है, LD charges, यह maximum 5% of contract price कर जीजिए, LD मतलब liquidated damages, इसके बाद है, escalation, escalation का next charge 10 में, पेज 28 में clause में दिया हुए, तो इसमें client ने no escalation चाल भी paid ऐसा निगा है, तो contractor बोलता है कि we request to pay, escalation हम लोगों को actual market के हिसाफ से, और market rate के हिसाफ से pay कीजिए, mainly cement, steel, structural steel और MS plates के लिए, यही सब commercial points होगे, अब ही हम बात करेंगे technical points की, तो technical points में सबसे पहले है, soil strata, soil strata client mention नहीं किया है, तो contractor ने bore log data मंगा है, borehole data फरनीश करने के लिए बोला है, excavation stuff mention नहीं किया है, तो contractor ने exact location for disposal of excavation stuff, जहां disposal करना है, उसका exact location किदर है वो पूछा है, इसके बाद royalty, royalty भी mention नहीं किया है, तो इस contractor ने request किया है कि, आप हमारे excavation की royalty है, वो reimburse करो, इसके बाद utility shifting वो mention नहीं किया है, तो contractor ने बोला कि, we presume that utility shifting जो भी है, वो हमारे scope में नहीं है, अगर इनके shifting की बज़े से कुछ देर हुआ, काम में देर हुआ, लेट हुआ, तो इसके लिए contractor जिम्मेदार नहीं है, तो इसके लिए आप utility shifting आप करके दीजे, यह contractor बोल रहा है, इसके बाद flash, flash के बारे में कुछ mention नहीं किया है, तो contractor नहीं बोला कि, flash अगर concrete इंग में allow है की नहीं, अगर है, तो उसका कितना percentage है, concrete में, तो इसके बाद plot drawing, plot drawing दिया नहीं है, तो contractor ने plot layout drawing प्रपोस साइट का मंगा है, इसके बाद refugee area, तो refugee area में इसके ड्राइंग है, नमबर है, कुछ drawing का reference दिया है, तो इसमें walling, plumbing, electrical दिया है, तो इसमें refugee area जो है, वो contractor रह विजुम करते है कोई internal wall के बीना है, और drawing में कैसा wall, plumbing electrical, सब दिखाया है, तो आप clear कीजिए कि internal wall, walling है की नहीं, और इसमें आपका जो scope है, वो भी face way कीजिए, refugee area का, और इसके बाद queries, और last queries, वो contractor बोलता है कि हम लोगों को कुछ भी doubt होगा, कुछ अगर टेक्निकली भी होगा होगा, तो हम लोगों को पोचने के लिए allow submission से पहले तक, बिफोर submission, तो इस तरह से यह जो pre-bit queries है, यह queries contractor बनाते हैं, और client को submit करते हैं, तो pre-bit meeting में, यह सब queries के उपर discussion होता है, और client अपना जो भी है, इसके उपर जवाब दे देता है, और कुछ दिन के बाद, दो तीन दिन या कुछ दिन के बाद, उसका पुरा clarification का एक written document सब contractor को दे देता है, इस तरह से pre-bit के जो भी points है, clarification हो जाता है, और इसके बाद ही contractor अपना clarification से अपने quote, return analysis के quote करता है, तो दोस्तों, यह रहा हमारा आज का वीडियो, आज का वीडियो आपको कैसे लगा, आप जरूर comment कीजिए, और कुछ भी आपको doubt है, जरूर पू देख रहे हैं, तो जरूर सब्सक्राब कीजिए, कुछ interesting topic के लिए मेरे वीडियो देखते रहे हैं, और मेरे चैनल को share, subscribe और like जरूर कीजिए, धन्यावाद